शारदीय navratri की शुरुआत आज यानी तीन अक्टूबर से हो रही है। navratri के दौरान नौ दिनों तक धूमधाम से मां दुर्गा के नौ स्वरूपों का पूजन होता है। navratri में मां को किस दिन कौन सा भोग लगाएं ये भी बेहद जरूरी होता है। navratri के पहले दिन मां के चरणों में गाय का शुद्ध घी अर्पित करना चाहिए। दूसरे दिन मां को शक्कर का भोग लगाएं। तीसरे दिन दूध या खीर का भोग लगाएं। चौथे दिन मालपुए का भोग लगाना शुभ माना जाता है। पांचवें दिन मां को केले का नैवेद्य चढ़ाया जाता है। छठे दिन मां को शहद का भोग लगाया जाना चाहिए। सातवें दिन मां को गुड़ का नैवेद्य चढ़ाएं। आठवें दिन मां को नारियल का भोग लगाएं। नवमी पर तिल का भोग लगाकर ब्राह्मण को दान दे दें। आपको बताते हैं कि इस बार navratri में घट स्थापना का शुभ मुहूर्त क्या है। देवी दुर्गा के भक्त प्रथम दिन घट स्थापना के साथ पूजन विधान की शुरुआत करेंगे। ऐसे में घट स्थापना के लिए शुभ मुहूर्त भी भिन्न है। पंचांग के अनुसार शारदीय navratri पर घट स्थापना के कई शुभ मुहूर्त हैं। घट स्थापना का सबसे पहला शुभ मुहूर्त तीन अक्टूबर गुरुवार को सुबह छह बजकर चौदह मिनट से सात बजकर तेईस मिनट तक है। वहीं घट स्थापना के लिए दूसरा अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बजकर सैतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर चौंतीस मिनट तक रहेगा। साधक अगर चाहें तो चौघड़िया मुहूर्त में भी कलश स्थापना कर सकते हैं। इस मुहूर्तों के अलावे चौघड़िया मुहूर्त में घट स्थापना के लिए सुबह दस बजकर बयालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर ग्यारह मिनट तक है। दोपहर दो बारह बजकर ग्यारह मिनट से एक बजकर उनतालीस मिनट तक और वहीं शाम को चार बजकर पैंतीस मिनट से छह बजकर पाँच मिनट तक। अंतिम मुहूर्त की अगर बात करें तो वो छह बजकर पाँच मिनट से सात बजकर सैंतीस मिनट तक का शुभ समय है। navratri के पहले दिन माँ शैलपुत्री की पूजा करने के साथ साथ कलश स्थापना की जाती है। इसमें मिट्टी का आसन बनाकर कलश स्थापित किया जाता है। साथ ही कलश के चारों ओर जौ बोए जाते हैं, जिसकी नौ दिनों तक पूजा करने का विधान है। कलश स्थापना के लिए शुद्ध मिट्टी, बोने के लिए जौ, मिट्टी, पीतल या फिर तांबे का कलश, आम या अशोक के पांच पत्ते एक दूसरे से जुड़े हुए, कलश के ऊपर रखने के लिए कटोरी, कटोरी को भरने के लिए अनाज, एक नारियल, एक लाल कपड़ा या चुनरी, कलावा, सिंदूर, चूना हल्दी से बना हुआ तिलक, अक्षत, जल, गंगा जल, एक सिक्का, एक सुपारी चाहिए होता है। वहीं दुर्गा सप्तशती में कलश पूजन, कलश स्थापना के सभी विधान होते हैं।
साधक चाहे तो उसे देखकर अपनी पूजा शुरू कर सकते हैं। उसमें बताए निर्देशों के तहत कलश की स्थापना की जाती है। साथ ही कलश स्थापना के बाद दुर्गा सप्तशती पाठ भी किया जाता है। कुल तेरह अध्याय वाले दुर्गा सप्तशती के पूर्ण पाठ के अलग अलग विधान होते हैं। साधक अपनी श्रद्धा और सुविधा के अनुरूप पाठ करते हैं। तो देखिए, इस बार शारदीय navratri की शुरुआत आज यानी तीन अक्टूबर से हो गई है। नौ दिन तक माता रानी की कृपा बरसते रहेगी। navratri की पूजा जो है वो समाप्त बारह तारीख को दशमी के साथ हो जाएगी। प्रथम दिन के बारे में हमने आपको बताया कि कैसे आप navratri के पहले दिन माँ शैलपुत्री की पूजा कर सकते हैं और माता रानी का आशीर्वाद भी प्राप्त कर सकते हैं। ऐसे में शारदीय navratri के दिन जो भक्त होते हैं, जो साधक होते हैं, वो माँ को अलग अलग रंग के कपड़े पहनकर अलग अलग चीज़ों का भोग लगाते हैं और माता से अपनी मनचाही इच्छा का प्रदान भी करते हैं। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। news for nation के लिए स्वाति पांडे की रिपोर्ट।